Hey guys, welcome everyone. मेरा एक क्वेश्चन है आपसे। क्वेश्चन ये है कि आपको क्या लगता है कि आपकी समस्याओं का समाधान जो है वो कौन करने वाला है? क्या ऐसा लग रहा है कि आपको कोई देवपुरुष आएगा और आपकी समस्याओं का समाधान कर देगा? मुझे तो नहीं लगता ऐसा। मैं पर्सनली ऐसा नहीं मानता कि कोई देवपुरुष आएगा। या आपको लगता है कि पार्टी बी जो है वो आपका समर्थन करेगी क्योंकि पार्टी ए की सरकार है? बिल्कुल नहीं होने वाला ऐसा। रीजन बताता हूँ। पार्टी ए के टाइम के अंदर पेपर लीक हुआ, पार्टी बी का बी के एक नेताजी जो है वो कहते हैं कि मेरे पास सबूत है। हमने कहा सबूत दिखाओ। उन्होंने कहा नहीं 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 अभी नहीं दिखाएंगे, अभी फायदा कहाँ है, जब फायदा मिलेगा उसका, उस चीज़ को बताने का फायदा मेरे को मिलेगा तब बताऊंगा, अब क्यों बताऊं। सेम कहानी होगी, वापस वापस पार्टी बी की सरकार होगी। ऐसा कैसा एक नेताजी जो है वो पार्टी ए के आएंगे और वो ये की ये बात कहेंगे। और ये ऐसा खेल चल रहा है, मतलब कंटिन्यूसली चल रहा है। किसानों को समस्या थी किसान बिल से, तो लड़े कौन? कोई स्टूडेंट टीचर गए थे क्या? कोई एक दो चले गए वो उनका छोड़ते, बाकी कौन लड़े थे? किसान लड़े, उनकी समस्या वो लड़ेंगे। जब समस्या स्टूडेंट की है तो कौन लड़ेगा? स्टूडेंट और टीचर। और ऐसा नहीं कि आंदोलन के अंदर ये कह रहे हैं कि सर्दियों में आप ठंडे पानी से भिगोए जाए वहां जाना है। डिजिटली कम से कम एक तो हो, एक जगह तो जुड़े हम, तब तो हमारी बात के अंदर जो है वो वजन आएगा, तब तो हम अपनी बात रख सकते हैं। भाई संदीप सर ने जो वीडियो बनाया है आप उसको एक बार देखोगे तब आपको समझ आएगा कितने रिसर्च के बाद वो वीडियो बनाया होगा। एक एक चीज ड्राफ्ट की गई है। पेपर लीक समस्या है, लेकिन पेपर लीक एकमात्र समस्या नहीं है, ये समझिएगा। पेपर लीक एक समस्या है लेकिन एकमात्र समस्या नहीं है, बहुत सारी समस्याओं में से एक समस्या है। भर्ती के शुरुआत से अगर बात करें अपन, पहली बात तो जैसे जूनियर अकाउंटेंट की इस बार वाली भर्ती की, एक दिन अखबार में न्यूज आती है कि जूनियर अकाउंटेंट की भर्ती जो है वो आने वाली है, ठीक है। सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट वालों ने कोर्स, स्टूडेंट आई इंक्वायरी, सारों ने क्या की है, कोर्स बनाने शुरू कर दिए, बेचे, हमने भी बेचे, सबने बेचे, ठीक है। एक दिन न्यूज आई कि इस बार जूनियर अकाउंटेंट और टीआरए की भर्ती जो उसको लाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये पद खत्म कर रहे हैं। अच्छा, फिर उसके जस्ट एक दिन बाद में या दो दिन बाद में न्यूज आई कि जूनियर अकाउंटेंट जो है वो सीईटी में होगा शामिल। थोड़े दिन बाद में आता है कि जूनियर अकाउंटेंट को सीईटी से बाहर रखने की मांग। फिर उसके बाद में आता है कि ये ये भर्तियां सीईटी के अंदर सम्मिलित होगी जिसमें जूनियर अकाउंटेंट लिखा है। अब जो स्टूडेंट तैयारी कर रहा है वो कौन सी बात को माने, या फिर वो घोड़े के जिस तरीके से लगा रखे होते हैं आँख के पट्टी, उस तरीके से आँख के पट्टी लगा दे, बाकी सारी चीज़ें जो वो इग्नोर करके चलें। अगर ऐसा इग्नोर करके चलें तो ये तो पता नहीं क्या कर लेंगे, लास्ट जो अपडेट क्या रहेगी। 2013 की भर्ती, इससे जस्ट पहले वाली, मैं एक भर्ती का एग्जांपल लेके चल रहा हूँ। 2013 में भर्ती आई, 2018 में ज्वाइनिंग हुई है, मतलब पाँच साल।
जो आदमी 26 की उम्र में मान लीजिए उसने तैयारी शुरू की और 30 मान लीजिए उसकी कट ऑफ एज हो, तो वो तो ओवर एज हो जाए। और ये राजस्थान है, यहाँ ऐसा नहीं है कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज है कि यहाँ से छोड़ के आप कहीं और चले जाओ। यहाँ दो ही ऑप्शन है, या तो सरकारी नौकरी करो या आप देशावर जाओ, मतलब यहाँ से बाहर जाके कहीं बिजनेस विजनेस करो। हालांकि सरकार ने अभी एक और ऑप्शन रखा है कि आप बाहर जाके पैसा कमा लो, पैसा कमा के यहाँ आ जाओ तो हम आपको सरकारी नौकरी दे देंगे। क्योंकि भाई वो एक अलग से अभी इन्होंने सरकार ने उन लोगों के लिए एक अलग से स्कीम चला रखी है कि भाई अगर आप पैसा कमा लिए तो पैसा दे दो, हम आपको नौकरी का जुगाड़ जैसे तैसे करके करवा देंगे। क्योंकि साले सालियों का हो सकता है तो फिर पैसों से किसी और का भी हो सकता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं। एग्जाम की भर्ती कब आएगी ये पता नहीं, एग्जाम कब होगा ये पता नहीं। उसके बाद में एग्जाम हुआ, उसमें पेपर लीक के अंदर अब स्मगलिंग जो है वो अमिता अमरीश पुरी के हवेली में हो रही है और हमने जाके उसके चौकीदार को मुक्का मार के निकल लिया और हमने कहा वाह हमने कमर तोड़ दी अमरीश पुरी की। कुछ भी नहीं हुआ उससे। समझ पा रहे हो बात? भाई आज के टाइम में ये जिनको कह रहे हैं कि भाई इनको पकड़ा जाए, इनको पकड़ा जाए, बिल्कुल बेशक पकड़ा जाए, बहुत सही बात है, उनको पकड़ा जाए। लेकिन क्वेश्चन मेरा ये है कि क्या इनको पकड़ लेने से ये बातें खत्म हो जाएगी क्या? अल्टीमेटली पेपर देने वाला तो कोई था भाई, पेपर बाहर आया तो ऐसा तो है नहीं उन लोगों ने मेडिटेशन किया और मेडिटेशन से अच्छा ये ये क्वेश्चन ऐसे हैं, कोई तो वहां से देने वाला था, वो वो तो वहीं पे है ना भाई। ये भाग सकते हैं, बाकी सब भाग सकते हैं, लेकिन जिसने पेपर दिया वो तो वहीं बैठा है ना, उसका क्यों नहीं पता लगाया जा रहा है? समझ पा रहे हो बात? ये यहाँ पर समस्या। उसके बाद में जैसे कुछ भर्तियों में इंटरव्यू, भाई साहब मतलब ऐसा अच्छा सिस्टम बना रखा है, ऐसा सही तरीके से ये करप्शन है इंटरव्यू वाला, तो मतलब इससे बेहतर तो कोई सिस्टम हो ही नहीं सकता। सुनिएगा, आज इंटरव्यू खत्म हुआ, कल रिजल्ट दे देंगे कि भाई ये ये सेलेक्ट हुए, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार कि भाई आरपीएससी जो है वो अच्छे से एक्शन लेते। मार्क्स आज नहीं बताएंगे, मार्क्स बताएंगे एक साल बाद, और वो भी आप आपके बताएंगे। क्यों भाई एक साल में ऐसा इतना इसमें छुपाने वाली क्या बात है? जब भर्ती कंप्लीट हो गई है तो जिनके सेलेक्ट हुए उनके भी मार्क्स बताओ इंटरव्यू के, और जिनके नहीं हुए उनके भी बताओ। और जब प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले जो इंटरव्यू ले रहे हैं वो सारे के सारे इंटरव्यू की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, तो आरपीएससी क्यों नहीं कर सकती? ऐसी कोई आप उनसे अश्लील बातें तो पूछने वाले नहीं है उसके अंदर, इंटरव्यू के अंदर नॉर्मल बातें पूछोगे जैसी पूछनी है वैसी वैसी, तो उसका वीडियो क्यों नहीं लीक, क्यों नहीं जारी किया जाता कि भाई ये जो है, ये जो साले साहब है या ये जो साले साहिबा है, इन्होंने इतने अच्छे आंसर दिए, इस वजह से इनको 80% जो है वो मार्क्स मिलते हैं। क्यों नहीं? मतलब इस, ये इसका क्या रीजन क्या हो सकता है?
चेंज तो ये होंगे, ये चेंज तो होकर रहेंगे, क्योंकि जिस स्तर से नीचे, जो स्तर अभी आ चुका है ना, उससे नीचे कोई स्तर है ही नहीं। कोई कहते हैं ना कि गधे सिर्फ काबुल में होते हैं, नहीं है, सिर्फ काबुल में नहीं है। और जो अखबारों में आ रहा है ना कि गधे भारत में कम हो रहे हैं, ऐसा नहीं है। आप अजमेर में जाइए, पूरा बोर्ड बना बैठा है उनका, इससे नीचे कुछ जा नहीं सकता। तो जो वीडियो बनाया है मैं आपको बता देता हूँ, ये वाला जो वीडियो है इसमें देखिए, इसमें पूरा ड्राफ्ट तैयार किया है हमने, बैठ के तैयार किया है कि इसके अंदर क्या-क्या चेंज होने चाहिए। उसके बाद में इसमें और कोई अपडेट कर सकते हैं तो वो भी बताइए। एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया है, वो ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आप अपने सजेशन दीजिए। ये लड़ाई आप लोगों की है, आप और हम मिल के ही लड़ेंगे तभी होगा। हम कोई आंदोलन की बात अभी नहीं कर रहे हैं, लेकिन कम से कम डिजिटली तो एक होना पड़ेगा पहले। जब हम डिजिटली एक होंगे उसके बाद हमारी आवाज़ के अंदर दम होगा। भाई किसानों की समस्या के लिए किसान लड़े थे, स्टूडेंटों की समस्या के लिए स्टूडेंट और टीचर को लड़ना होगा। और आप जिनसे भी पढ़े हैं उनको भी भेजें और उनको भी कहें कि भाई आप भी वीडियो बनाइए, क्योंकि कोचिंग इंस्टीट्यूट वालों भाई जब हम लोग आपसे पैसा लेते हैं, आपको पढ़ाते हैं, तो आपकी समस्या समस्या के वक्त बोलने में हमें क्या दिक्कत है? बोलना चाहिए, ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है, ये हमारा एहसान नहीं है, ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है कि हम बोलें। और ये आपकी भी नैतिक जिम्मेदारी है कि आप इन चीज़ों में समर्थन दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए ये बात, तभी जाके ये जो है मूवमेंट आगे जाएगा। ये बिल तो आएगा, ये तो हंड्रेड परसेंट है, लेकिन हम चाहते हैं कि ये जल्द से जल्द आए ताकि आपको इस भर्ती में, आगे आने वाली भर्तियों में इसका फ़ायदा मिले। समझ पा रहे हो बात? तो इसी के साथ मेरा आप लोगों से आग्रह है कि ये जो वीडियो है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ये वीडियो देखे पूरा है, ज़रूर थोड़ा बहुत लंबा है लेकिन पूरा सॉल्यूशन दिया गया है शुरू से लेकर अंत तक क्या-क्या चेंज होने चाहिए उसमें, और आप क्या अपडेट कर सकते हैं वो भी बताएं कि भाई इसके अंदर ये चीज़ें भी अपडेट होनी चाहिए, ये चीज़ें भी चेंज होनी चाहिए। डिजिटली एक प्लेटफॉर्म के अंदर जुड़िए जिसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और, और भी अगर आप टेक्नोलॉजी के मामले में एक्सपर्ट हैं, अच्छे हैं, तो आप और बताइए और हमसे कांटेक्ट कीजिए। और आप अपने जितने भी फैकल्टीज हैं जिनसे आप पढ़े हैं उनको भी कहिए कि आप भी जुड़े इनसे। अल्टीमेटली ये हमें इससे जो ख़राब सिस्टम है वो हो नहीं सकता, जितना ख़राब हो सकता है उतना ख़राब हो चुका है। जो एक गोपनीय संस्था है उसकी गोपनीयता जो है ऐसा है कि बाहर उसी की मूवी चल रही है और वो कह रहे हैं कि हम जो है गोपनीय है, उस तरीके की गोपनीयता बची है, नाम मात्र की गोपनीयता बची है। पूरी तरीके से उनके मेंबर के रिक्रूटमेंट से लेके मेंबर का रिक्रूटमेंट जो है वो देख के होता है, इस वजह से वो लेते हैं। हर मामले के अंदर जो है इसके स्टूडेंट की आवाज़ जो है वो उठ ही नहीं पा रही है। तो अब जो है आपको कम से कम एक बार डिजिटली एक साथ होंगे तो फिर हम इसको और आगे लेके जाएंगे, इस बात को और बेहतर करेंगे। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो इस वीडियो का लिंक दे रखा है इसको पूरा देखें।
इसमें सजेशन दें, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में एक जगह पर जुड़ें। बहुत बहुत धन्यवाद।